question number 47 है आपके सामने देखिए इसमें हो क्या रहा है two boats A and B start toward each other from two places 108 km अपर देखिए एक boat है A point पर एक boat है B point पर दोनों एक दूसरी की तरफ आ रहे हैं और इन दोनों की बीच की दूरी किती है 108 km कि यहाद सबको सावज में आए ठीक है उसकी बात क्या हो रहा है speed of boat A is यह की speed क्या है A की speed 12 km पर आए और B की speed 15 km पर आए ठीक है यह बात मिलकुल ठीक है उसकी बात क्या हो रहा है A proceed down मतलब रिवर का direction भी इसी direction में रिवर भी इसी direction में जा रहा है ठीक है और B upstream ठीक है B upstream आ रहा है down stream down stream जा रहा है तो यहाँ पर A की speed क्या हो जाएगी x plus y ठीक है और यह जा रहा है upstream तो इधर B की speed क्या हो जाएगी x minus y ठीक है इसको x1 बोल देते है इसको x2 बोल देते है ठीक है और यह कौन से पूरा यह system चल रहा है relative का ठीक हरा कि धोनों सेब एक दूसरे क्या आप चिए direction में स्भाठ्षा यह इस direction में स्भाठ्षा च्शन में आ Awesome और यह इस direction में आ रहा तो दौनों की speed क्या होंगी जड़ जाएगी दोनों स्भाठ्णी और यह से पने यह देखने में आरा है यह सवा दो कटी जाएगा मतलब स्पीड अपने पास x1 plus x2 ही बचेगी ठीक है तो यह question कुछ question नहीं है सिर्फ language का थोड़ा सा इसमें खेल किया है simple सा question है अपने को time निकालना है time का formula क्या होता है distance upon speed distance 108 speed है x1 plus x2 दोनों की speed 12 plus 5 रखेंता हुजाए 27 और 27 को इससे काटेंगे यह कड़ जागा 4 तो चारा हुआ अपना अंसर हुआ यह दीक है